नमस्कार साथियों यह वीडियो आपके लिए बहुत इंपोर्टेंट हो सकता है यदि आप सेंट्रल गॉर्वर्मेंट के इंप्लॉई हैं हमारे बहुत सारे ऐसे साथियों देश की सेवा करते हैं आपको को कोई समस्या हो गई है तो आपको घबराने की ज़रुत नहीं है आपके लिए आप जानते ही होंगे अगर Central Government के Employee है तो आपके लिए CAT की सुविधा दिल्ली में है यानि Central Administrative Tribunal Central Administrative Tribunal का मतलब यह होता है कि Central Government Employee से सम्मंदित यदि किसी भी परकार का विवाद है किसी भी परकार का अगर किसी Employee को GRIVANCES है तो वो CAT के अंदर जाएंगे और वकील के मातहम से अपने केस को फाइल कर सकते हैं और वहां से नियाए हासिद कर सकते हैं CAT से यदि कोई केस हार जाते हैं या CAT से यदि आपको साथियों मैं आपको यह भी पताना चाहूंगा कि देश में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो सेंट्रल गॉर्मिंट के एंप्लॉई हैं लेकिन उन्हें CAT के बारे में सही जनकारी नहीं है नहीं वो CAT के expert advocate को ढूंड पाते हैं तो उनके पास एक ही तरीका होता है कि वो कोर्ट में जाते हैं कोर्ट में उस वक्त रेंडम जो वकील उनको मिल जाए यानि CAT में जाते हैं वहाँ पर रेंडम यदि कोई advocate उनको मिल जाए तो उससे ही अपना मुकदमा दे रेते हैं उनको लगने के लिए लेकिन आपको यह ensure करना जरूरी है कि आप जिसको मुकदमा दे रहे हैं वह आपकी case के लिए expert advocate है यानि यानि यदि आप इस तरह के समस्याओं से जूज रहे हैं तो आपको घबराने के बिल्कुल भी जरूरत नहीं है हमारे हमारे law form के अंदर हमारे lead india law associates के अंदर कई ऐसे advocate हैं जो cat के लिए बहुत ही expert advocate है जिन्होंने कई cases में महारत हासिल किया और उन्होंने अच्छी जीत हासिल किया बहुत बढ़िया तरीके से उनका practice चल रहा है तो यदि आपका कोई case है जो cat से सम्मंदित है या आपके service से सम्मंदित है आपको किसी भी तरह की समस्याओं से जूज रहें आप अपनी service में या कोई भी आपके साथ आपको लगता है कि नयाय आपके साथ नहीं हुआ है तो आप बिलकुल ना घबराएं ना परिशान हो औ और आप हमारे जो helpline number 989974568 या फिर 8800444555 पर भी आप संपर्ग कर सकते हैं हमारा helpline number इस वीडियो में display भी हो रहा है आप इस पर संपर्ग कर सकते हैं और अपने लिए एक उप्योगत वकील धून सकते हैं जो आपको पून्यत्या नयाय दिलाने में मदद करें संद्वा हुआ है